अवधेश प्रताप सिंग विशेविद्याले में घोशित परिच्छा तिथी को बदलवाने एनसी उवाई के कारेकरताओं ने प्रशासनिक भावन में की ताला बंदी। और जिनका रिजल्ट आया भी है उसमें छात्रों को एपसेंट किया गया है। ज्यादातर छात्र अपने नमबरों से नाखुश नजर आ रहे हैं। ऐसे में परिच्छाओं का आयोजन छात्रों को परेशान कर रहा है। विशेविद्याले कलेंडर के हिसाब से अभी निर्धारित कच्छाएं पूरी नहीं हुई हैं। और अगर ऐसे में परिच्छाओं का आयोजन होता है तो निश्चित ही इसका बुरा असर छात्रों के उपर देखने को मिलेगा। एनस युवाई के कारिकरताओं और छात्रों ने काफी बड़ी संख्या में पहुँचकर मंगलवार को प्रशास्निक भवन में ताला बंदी कर परिच्छा तिथी को बदलने की मांग की। कि वीसिस आप आपकी जो परिच्छा फाम की डेट है वो 25 तारीक तक है और आप आज तक एक भी रिजल्ट नहीं दे पाए हैं आप परिच्छा कारेकरम जो है पेपर की जो डेट है वो आप 27 तारीक से रख दिये हैं खुद आप सोचिए कि 25 तारीक तक परिक्षा फार्म की डेट है, केवल 26 तारीक को गए, फिर 27 तारीक को आप परिक्षा ले रहे हो, किसी का रिजल्ट नहीं आए तो वो परिक्षा फार्म कैसे डालेगा, जिसका रिजल्ट आए उसमें बिठेड लगा दिये है, जिसका इस तारीक को परिक्षा को आगे बढ़ा दीजिए, जिससे 4-6 दिन बच्चों को टाइम मिल जाए, वो अपना पूरे जो रिजल्ट है क्लियर करवाले, परिक्षा फार्म डाले, सभी स्टुडेंट परिक्षा में बैठ जाए, लेकिन वीजी साब ने इस बास से इंकार कर दिया, इसलिए आज हम लोग पूरी तरह से भी सुभी जाले बंद करके रखे हैं, जब तक परिक्षा फार्म की डड़ नहीं बढ़ाई जाएगी, और चात्रों की भी समस्या है, एक एक नंबर से फेल कर दिया गया है, केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में 28, 27, 27, 25, 25 नंब इसके कारण से उसमें से बहुत छात्रों को अपसेंट कर दिया गया है, बहुतों को तो विकल्ट कर दिया गया है, और यही एक एक नंबर से फेल कर दिया गया है, और यही हल में डिपार्टमेंट में भी है, जब तक विस्टु विद्याले प्रसासा निंसारी समस्याओं क का समाधान नहीं करेगा तब तक हम लोग भी सुपिद्याले को पूर रूपेड बंद करेंगे अगर आज कोई अधिकारी हास्वासंदेने नहीं आता है तो कल भी सुपिद्याले के सभी डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट बंद करेंगे और अनिश्चित कालीन बंद करें लोगी सुपिद्याले करेंगे।